मुम्मई में रहने वाले एक 13 साल के लड़के का अगले दिन मैट्स का एक्जाम था जो बुक ढूड़ने गया तो पता लगा कि गलती से उसकी बुक मुम्मई में रहने वाले अंकल के घर पे रह गई है तो उसने पापा को कोल किया और कहा कि क्या आप किसी लड़की को बिजवा कर बुक मंगवा देंगे तो पापा ने कहा यह possible नहीं है, सब busy है तो फिर उसने कहा कि क्यों न आंकल को कह दें आप की वो कुरियर करवा दें तो पापा हसने लगे कि पहली बात तो same day कोई कुरियर देगा नहीं और अगर देगा भी तो बहुत ज़ादा चार्ज करेगा जितने में तो तुम बुक खरीद लोगे तो इसी problem का solution उसके दिमाग में आया उसने सोचा कि क्यों ने एक startup शुरू किया जाए जो कि same day pick up करे और same day delivery करे और वो भी कम charges में आठ महीने की मेहनत के बाद उसने एक company शुरू की और देखते ही देखते वो company करोडों की company बन दी Yes I am talking about papers and parcels and उस 13 साल के लड़के का नाम है तिलक महता Guys यहां सीखने लाएक बात यह है कि ideas कभी भी उमर के मोहताज नहीं होते